देश भगवान राम की भक्ति में लीन है, लेकिन मध्य प्रदेश के vidisha में भगवान राम के चरण तो युगों पहले ही पड़ चुके हैं। जी हाँ, vidisha से भगवान राम का एक विशेष नाता है। वे धरती लोक पर रहते हुए दो बार vidisha आ चुके हैं। कहा जाता है कि वनवास के दौरान मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम vidisha से भी गुजरे थे। राम की स्मृतियां vidisha में आज भी जिंदा है। पहली बार वनवास के दौरान माता सीता की खोज करते हुए राम vidisha से गुजरे थे, जहां उन्होंने बेतवा के तट पर पिता का श्राद्ध भी किया था, जो आज चरण तीर्थ कुंड के नाम से जाना जाता है। उसी याद में त्रिवेणी घाट पर राम और लक्ष्मण का मंदिर है, जहां राम और लक्ष्मण वनवासी भेष में विराजमान है। इस स्थान पर प्रभु राम के चरण कमल आज भी अंकित हैं। दूसरी बार राजा राम अपने अनुज शत्रुघ्न के पुत्र शत्रुघाटी को vidisha का राजा बनाने के लिए यहाँ आए थे, जहाँ उन्होंने शत्रुघाटी का राज्याभिषेक भी कराया था। ये जो मंदिर है करीब 305 वर्ष पुराना है। सन 1740 में इसका काम शुरू हुआ, जो 1772 में बनकर तैयार हुआ। सिंधिया के सेनापति अवाजी खंडेराव, उन्होंने इस मंदिर का निर्माण कराया है।